सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग दोस्तों? मैं हूं आपका दोस्त, आपका teacher CA doctor Amit Khandal. और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा CA final direct tax का पूरा का पूरा रिवीजन प्लान। और दोस्तों हम डायरेक्ट टैक्स को इतना सिंपल बना देंगे कि आपको मैं अपने साथ ही पूरा डीटी रिवाइज करा दूंगा। अच्छा दोस्तों, डीटी को रिवाइज कैसे करना है ये सारा मैं आपको बताऊंगा। कौन से टॉपिक हमको सबसे पहले उठाने हैं भाई, जिससे हमारा 70 से 80% तो पूरा कवर हो जाए, ये सारा मैं आज के वीडियो में डिस्कस करूंगा। कब से रिवीजन हमारा सीरीज स्टार्ट होगा, क्या टाइमिंग रहेगा, कब कब हम रिवीजन करेंगे, एवरीथिंग my dear friends, सब कुछ आज के वीडियो में आने वाला है। बस दिल थाम कर बैठिए। तो दोस्तों इसके लिए आपको ये टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको दे रहा हूं, ये आप ज्वाइन कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये है हमारा Unacademy का टेलीग्राम चैनल, जहां पर आपको मेरी पूरी अनाउंसमेंट हमेशा टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। दोस्तों ये हमारा एक मई और नवंबर 22 का नया बैच, रेगुलर बैच स्टार्ट होने वाला है टेंथ ऑफ नवंबर से। टेंथ ऑफ नवंबर से हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं my dear friends. तो आपको बहुत मजा आएगा। रात 9 बजे यूट्यूब चैनल पर इसी Unacademy पर आपको मिलेगा। फ्री स्ट्रीमिंग है, आप लोग आइए ज्वाइन करिए अगर आपका 2022 में एग्जाम है, बहुत मजा आएगा दोस्तों। ये Unacademy लर्निंग ऐप आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ये है बहुत सारे सब्सक्रिप्शन मॉडल, बहुत सारी चीजें। चलिए दोस्तों अब मैं पूरा रिवीजन वाला प्लान आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं। दोस्तों आप लोगों का 100 नंबर का पेपर है CA final direct tax paper number 7, जिसका रिवीजन सीरीज मैं 15 नवंबर से लेकर आ रहा हूं। इसी महीने की 15 नवंबर, जो आगे नवंबर महीना आएगा, क्योंकि आपका एग्जाम दिसंबर में है, लेकिन दोस्तों सेकंड ग्रुप का एग्जाम थोड़ा लेट होता है, तो इसीलिए मैंने नवंबर फर्स्ट वीक में रिवीजन सीरीज स्टार्ट ना करके फिफ्टींथ नवंबर से आपका रिवीजन सीरीज स्टार्ट किया है। और ये जो रिवीजन मैं आपको करवाने वाला हूं दोस्तों, ये ओल्ड और न्यू कोर्स के लिए सेम रहेगा। पेपर नंबर 7 दिसंबर 2021 एग्जाम। टाइमिंग जो रहेगा हमारे रिवीजन का भाई, वो मॉर्निंग में 9:30 बजे रहेगा या रात को 9 बजे Unacademy के यूट्यूब चैनल पर रहेगा। ठीक है, अब रिवीजन कैसे करना है, पेपर का पैटर्न कैसा रहेगा, एवरीथिंग आप लोगों से शेयर करने वाला हूं दोस्तों। पेपर हार्ड आएगा, इजी आएगा, एवरीथिंग पूरा एनालिसिस हम यहां पर करेंगे। तो भाई लोगों पेपर का part A, part B, part A आपका इनकम टैक्स के नॉर्मल प्रोविजन आएंगे, पार्ट बी में इंटरनेशनल टैक्सेशन कवर होता है। अच्छा, पेपर 80 नंबर का आता है दोस्तों, जिसमें आपको चॉइस मिलती है। इंटरनेशनल टैक्स 40 मार्क्स का आता है, जिसमें आपको चॉइस मिलती है। तो टोटल 120 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आता है, जिसमें से आपको चॉइस मिलती है। एमसीक्यू क्वेश्चन आपको 30 मार्क्स के करने होते हैं।
बाकी 70 मार्क्स का आपको डिस्क्रिप्टिव करना है। तो दोस्तों हम सबसे पहले जो रिवीजन लेकर आएंगे वो कैटेगरी ए वाले चैप्टर्स का लाएंगे। मेरे जो रिवीजन होंगे दोस्तों मैं वीकेंड्स पर फ्राइडे सैटरडे संडे कवर करने की कोशिश करूंगा ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा रिवीजन करा सकूं, है ना। और दोस्तों मैं आपको यह भी बता दूं कि मैं डीटी के साथ आईडीटी का भी रिवीजन सीरीज लेकर आने वाला हूं, तो एक साथ दोनों खुशियां आपको मिलेंगी दोस्तों। मैं आपको डीटी और आईडीटी दोनों का रिवीजन यहां पर करवाऊंगा, क्योंकि मैं Unacademy पर एक्सक्लूसिवली डीटी पढ़ाता हूं, आईडीटी नहीं पढ़ाता हूं। तो आईडीटी भी मेरा सब्जेक्ट है, तो वो भी मैं आपको इस बार कवर करा के चलूंगा। तो हम कोशिश ये करेंगे, देखो कोर्स बहुत बड़ा है my dear, आप अगर ये सोचो कि मैं पूरा बुक पढ़ लूं, सारे चैप्टर कर लूं, तो हम बहुत बड़ी बेवकूफी करेंगे दोस्तों। हमें सबसे पहले कैटेगरी ए चैप्टर्स को कवर करना है। एनआर टैक्सेशन 15 नंबर का क्वेश्चन आता है एग्जाम में कम से कम। डबल टैक्सेशन रिलीफ में से एक क्वेश्चन पक्का आता है। ट्रांसफर प्राइसिंग, इक्वलाइजेशन लेवी, ये चार चैप्टर आपको 30 से 35 नंबर दिलाएंगे भाई लोग। तो सबसे पहले मैं आपको ये कवर करा के चलूंगा। ये चार चैप्टर में हमारे 30 से 35 नंबर स्कोर कवर हो जाएगा। मेरे हैंडराइटिंग नोट से पूरा कवर करवा दूंगा मैं आप लोगों को। मुझे कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगेगा तो वो भी मैं साथ में डिस्कस करूंगा। बाकी मेरे जो कॉन्सेप्ट नोट्स हैं वो पूरे मैं आपको क्लास में करवा दूंगा। इसके बाद 115 बीबीए, बीएबी और बीएसी, ये तीन जो ऑप्शनल टैक्स रेट वाले सेक्शन है, ये हम रिवीजन में कवर करेंगे। वेरियस एंटिटीज का असेसमेंट है जिसमें MAT, business trust, firm, AMT और सेक्शन टेन डबल ए की एग्जम्पशन। 8 से 10 नंबर यहां से आएगा पेपर दोस्तों, इसे हम कवर करेंगे रिवीजन में। टीडीएस, टीसीएस, एडवांस टैक्स, इसमें हमको सेक्शन नंबर भी याद रखना है। बाकी जगह सेक्शन नंबर याद रखना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, इस चैप्टर में जरूरी है। तो ये भी मैं आपको रिवीजन सीरीज में कवर करा के चलूंगा। पीजीबीपी का 15 से 16 नंबर का क्वेश्चन आता है भाई, जो पहला कंपलसरी क्वेश्चन है वहां पर आपको सबसे ज्यादा पीजीबीपी के प्रोविजन मिलेंगे, अलग से भी क्वेश्चन आता है, तो इसे भी हम कवर करेंगे my dear friends हमारी रिवीजन सीरीज में। चैरिटेबल ट्रस्ट, इसमें एग्जिट टैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, 18 से 20 नंबर। तो ये जो 75 से 80 नंबर का पोर्शन है डायरेक्ट टैक्स का, ये भाई मैं पूरा आपको रिवीजन सीरीज में करवाने वाला हूं, झूठ नहीं बोलूंगा, ये मैं आपको करवाने वाला हूं। ये कैटेगरी बी है, tonnage taxation, slum sale, other source, GAAR, penalty, assessment and revision, ये बी कैटेगरी है। यहां पर 22 से 25 नंबर का आता है, तो इतना टाइम हो सकता है हमारे पास ना हो कि मैं कैटेगरी बी आपको पूरा रिवाइज करा पाऊं। कोशिश करूंगा कुछ इसमें से भी मैं कवर कराऊं। और कैटेगरी सी तो दोस्तों अगर आप चाहो तो एक बार अगर समय कम है तो इनको छोड़ भी सकते हो, या इनके केवल स्टडी मैट के क्वेश्चन कर लो, क्योंकि यहाँ पर 10 से 12 नंबर का मैक्सिमम वेटेज होता है, जिसमें आपके एनआर के जो बाकी के प्रोविजन बच गए, ऊपर जो कैटेगरी ए में आ गए, उसके अलावा BEPS, tax treaty, capital gain, advance ruling, appeals, ये सब जो कैटेगरी सी चैप्टर है, इन्हें हम लास्ट में देखेंगे, समय मिलेगा तो करेंगे, ना तो ना सही, राइट। अच्छा दोस्तों, एक बात और बता दूं आप लोगों को, 15 तारीख फिफ्टींथ ऑफ नवंबर के बाद मेरी रिवीजन सीरीज आएगी। टेलीग्राम चैनल जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है Unacademy का, उसको ज्वाइन करके रखिएगा। जब जब मेरे रिवीजन session आएंगे मैं पहले से आप लोगों को बता दूंगा, उसका टाइमिंग भी बता दूंगा, डेट भी बता दूंगा। आप लोग ये मानकर चलो कि वीकेंड्स फ्राइडे सैटरडे संडे को मेरे रिवीजन session आपके सामने रहेंगे ज्यादा, डायरेक्ट टैक्स के भी और इनडायरेक्ट टैक्स के भी। दोस्तों इस बार मैं इनडायरेक्ट टैक्स का भी पूरा कैटेगरी ए वाला जो चैप्टर है उसका फुल रिवीजन आपको यहां पर करवाने वाला हूं। अच्छा दोस्तों, ये मेरा न्यू बैच का इंफॉर्मेशन मैंने दे ही दिया है कि वो टेंथ ऑफ नवंबर से स्टार्ट होने वाला है, राइट। अच्छा, rule number, section number, case law का नाम याद करने में भाई लोगों टाइम वेस्ट मत करना, कोई मतलब नहीं है, कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं है दोस्तों। तो आप लोगों को बस यही एडवाइस करूंगा भाई, आपका बड़ा भाई हूं, आपका टीचर हूं, कि इसमें समय बर्बाद मत करना। केवल टीडीएस वाला चैप्टर देख लो, उसके सेक्शन नंबर याद होना जरूरी है, और केस लॉ में तो बिल्कुल समय बर्बाद मत करना। आज से 5-10 अटेम्प्ट पहले केस लॉ के क्वेश्चंस आते थे, 35-40 नंबर तक का वेटेज होता था केस लॉ का। अभी मुश्किल से 4 नंबर 8 नंबर हाईएस्ट है, 4 नंबर से ज्यादा नहीं आता। तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है, और कोई अलग से मार्क्स नहीं मिलते दोस्तों। मैंने खुद ए I R one का कॉपी का पूरा एनालिसिस करके दिखाया है, जिसमें कोई सेक्शन नंबर नहीं है, कोई रूल नंबर नहीं है, फिर भी 75 से 80 नंबर वहां पर उसको मिले हैं। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन फ्री रहो, इन सब चीजों को याद नहीं करना है। अभी अपना प्रोविजन पर फोकस करो, रूल में सेक्शन के अंदर क्या लिखा है। कई लोगों को रूल और सेक्शन याद है, अंदर लिखा है वो याद नहीं है। क्या मतलब है दोस्तों? तो यकीन मानिए इनमें अपना समय वेस्ट ना करें और प्रैक्टिस करें। कोई क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगेगा वो भी मैं बीच में कवर करके चलूंगा, है ना। अच्छा, एमसीक्यू के लिए आप आईसीएआई वाला एक बार देख सकते हो प्रैक्टिस के लिए। बाकी मैं जो आपको बेसिक नोट्स से रिवीजन करवाऊंगा ना, ये जो स्टार्टिंग चैप्टर है इनमें ही आपके एमसीक्यू भी कवर हो जाएंगे। तो मेरा मेन जो फोकस है ना वो इन 9 चीजों पर रहेगा, 1 से लेके 9, जिसमें मैं आपको 75 से 80 नंबर का कवरेज दिला सकूं दोस्तों। This is my prime objective. तो यकीन मानिए बहुत मजा आने वाला है, आपको पूरा रिवीजन मैं करवाऊंगा पूरे एंजॉय के साथ, ठीक है भाई। और आईडीटी का भी अनाउंसमेंट आपको जल्दी मिलने वाला है 1-2 दिन बाद। जैसे आप इस वीडियो को देखोगे इसके एक दिन बाद मैं आपको आईडीटी का भी पूरा अनाउंसमेंट कर दूंगा, रिवीजन का कब और कैसे होगा।
तो ये सारी बात थी दोस्तों, और आप लोगों से बस इतना सा रिक्वेस्ट है my dear friends कि वीडियो पर अपना प्यार जरूर दिखा दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं भाई, चैनल पर अगर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। Thank you very much. और अगर आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन चाहिए ना Unacademy पर, ये आपके भाई का कोड है सी अमित, इसको यूज करना, फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है भाई। और it's a great help for me. Thank you very much, tata bye bye. अपने भाई लोगों के साथ जिनका दिसंबर में एग्जाम है यार, वीडियो को शेयर कर देना, है ना, और लाइक कर दोगे तो सच्ची में मजा आ जाएगा। It's a very very great help for me. Thank you very much my dear friends, tata bye bye. और लास्ट में एक ही बात बोलूंगा, जोश दिल में जगाते चलो और जीत के गीत गाते चलो। Tata bye bye.